हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि juvenile phase या vegetative phase किसे बोलते हैं। तो देखते हैं, all organisms have to reach a certain stage of growth and maturity in their life before they can reproduce sexually. That period of growth is called the juvenile phase. It is known as vegetative phase in plant. तो किसी भी ऑर्गेनिज्म को जो है सेक्सुअली रिप्रोड्यूस करने के लिए जो है कुछ स्टेज तक, ग्रोथ की कुछ स्टेज तक पहुंचना पड़ता है, मेच्योर होना पड़ता है अपनी लाइफ में, जिसके बाद जो है वो सेक्सुअली रिप्रोड्यूस करता है, कर सकता है। तो जो टाइम होता है जिसमें कि वो ऑर्गेनिज्म ग्रो कर रहा होता है, अपनी बॉडी को बढ़ा रहा होता है, वो जो टाइम होता है, पीरियड होता है ग्रोथ का, उसको हम juvenile phase बोलते हैं एनिमल्स के अंदर। और इसी फेज़ को जो है प्लांट में जो है vegetative phase बोलते हैं। तो फॉर एग्जांपल अगर ह्यूमन बींग्स की बात करें तो ह्यूमन बीइंग जो है नॉर्मली फोर्टीन, थर्टीन, फोर्टीन ईयर के बाद ही जो है सेक्सुअली रिप्रोड्यूस कर सकते हैं। तो उससे पहले का जो टाइम हुआ यानी कि थर्टीन फोर्टीन ईयर का, जिसमें कि वो अपने आप को बड़ा कर रहा होता है, अपने आप को ग्रो कर रहा होता है, मेच्योर हो रहा होता है, उस फेज़ को, उस टाइम को हम juvenile phase बोलते हैं ह्यूमन बीइंग में। और इसी तरीके से जो है प्लांट्स, एनिमल्स में जो है सब में अलग-अलग, अलग-अलग टाइम का जो है ये फेज़ होता है, अलग-अलग टाइम का होता है। तो सबसे पहले हमारा जो इस तरीके से जो है, जो है लाइफ में जो है तीन फेज़ होते हैं, किसी भी ऑर्गेनिज्म हो तीन फेज़ होते हैं। सबसे पहला होता है जुवेनाइल या vegetative phase, उसके बाद आता है रिप्रोडक्टिव फेज़ और सबसे लास्ट में सीनेस्केंट फेज़। तो जो सबसे पहला फेज़ होता है जिसमें कि ऑर्गेनिज्म ग्रो कर रहा होता है, अपने आप को बढ़ा रहा होता है सेक्सुअली रिप्रोड्यूस करने के लिए, उसको juvenile phase बोलते हैं। और उसके बाद आता है उस, और उसके बाद आता है रिप्रोडक्टिव फेज़, जिसमें कि वो सेक्सुअली रिप्रोड्यूस करने के कैपेबल हो जाता है, वो हमारा रिप्रोडक्टिव फेज हो गया दूसरा। और फिर लास्ट में आता है जब उसकी पावर ख़त्म हो जाती है, रिप्रोडक्टिव पावर ख़त्म हो जाती है, यानी कि वो सेक्सुअली रिप्रोड्यूस नहीं करता है और मरने की कगार पर आता है, और उस थर्ड फेज़ को हम सीनेस्केंट फेज़ बोलते हैं। तो I hope आपको ये समझ में आ गया होगा कि juvenile phase क्या होता है। Thank you for watching my video.